दोस्तो प्ले स्टोर से हम अपने मोबाल में जितने भी एपस डाउनलोड करते हैं या इंस्टॉल करते हैं उन सभी की हिस्ट्री हमारे प्ले स्ट्री में इस जगा पर सेवर रहती है जो कि दो जगा पर दिखाई देती है कहां कहां पर दिखाई देती है और इस हिस्ट्री को किसे हम हटा सकते हैं Play Store से install किये गए Apps की history को किसे मिटाते हैं यह इस वीडियो में हम जानेंगे तो पहले तो हम देखते हैं कि यहां पर दो जगह पर कहां कहां पर अपनी history दिखाती है मैंने जए Apps के अंदर जब हम आते हैं और रेटिंग और रिवीव में जाते हैं तो यहां पर उन सभी Apps की लिस्ट आपको दिखाए देगी जूर की आपने अपने मोबाइल में कभी ना कभी इस्टॉल किया है तो अगर आप इन Apps में से कोई एसा आप है जिसकी history आप बिलिट करना चाहते हैं यहां पर दिखाए दे तो उसको केसी मीटा सकते हैं इस वीडियो में हम जानेंगे एक जगर पर ओड दिखाए देता है यहां पर मेंच पर आप क्लिक करते हैं और यहां पर अनिस्टॉल Apps के अंदर जब आप देखेंगे तो यहां पर भी उन एपस की history दिखाए देगी आपको जिनको आपने कभी न कभी इस्टॉल किया होगा तो इनकी history कैसे मिटाते हैं चलिए जानते हैं आपको अपनी profile icon पे क्लिक करना एक बर manage apps और games में जाना है manage पे क्लिक कीज़े और यहां पर देखें आपको अगर आपने अभी अपने mobile में वो एप इंस्टॉल कर रखा है तो इस list से आप उस एप को डिलीट कर रखते हैं और अगर आपने वो एप डिलीट कर दिया और अपने mobile से पहले ही तो आप यहां पर note install option select कीज़े उसके बाद उन सभी apps की आपके सामने list आजाएगी जिनको आपने mobile में कभी न कभी श्टॉल किया था और उस की history यहां पर show कर रही है तो अभी देखें आपको जो भी एप यहां से हटाना है या इस टिलीट करना है उसको select कर लेज़े जैसे हम अपन यहां पर इसको select कर लेते हैं तो यहां पर जितने भी apps की history आप delete करना चाहते हैं उन्हें select कर सकते हैं यहां पर और delete करने के लिए यहां पर उपर की तरफ देखें आपको एक delete option मिलेगा यहां पर blur हो गया इसको ठीक कर लेते हैं ठीक है तो यहां पर देखें डिलिट का आइकन है आपको simply इस पर क्लिक कर देना है remove पर क्लिक कर दीजिए तो अभी देखें जो history यहां से गायब हो चुकी है अभी अगर आप rating में आकर देखेंगे यहां पर क्लिक कीजिए manage apps और games पर क्लिक कीजिए rating और review में आके देखेंगे तब भी आपको वो जो एप है या जो game है उसकी history यहां पर दिखाई नहीं देगी ठीक है तो इस परकार से आप अपने mobile के play store से install किये गए apps और games की जो history है वो मीटा सकते हैं अगर आपको जानकरी पसंद आई है तो इस वीडियो को like और channel को subscribe जरूर कर दीजेगा thank you